Hello students, welcome back to my YouTube channel smart study science classes. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर तीन, परमाणु एवं अणु। इससे पहले वाली वीडियो में हम पढ़ चुके हैं कि परमाणु की परिभाषा क्या होती है, परमाणु का डाल्टन सिद्धांत क्या था, कुछ परमाणुओं के लैटिन नाम क्या थे। आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करेंगे तत्वों के प्रतीकों के साथ। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जिसमें हमारा पहला है कुछ तत्वों के प्रतीक। जैसे कि हम बात करें एल्यूमिनियम का प्रतीक क्या होता है, ए एल। क्या होता है, ए एल। उसके बाद आर्गन, आर्गन का प्रतीक क्या होता है, ए आर। बेरियम, बेरियम का प्रतीक क्या होता है, बी ए। उसके बाद है बोरोन, बोरोन का प्रतीक क्या होता है, बी। उसके बाद है ब्रोमीन, ब्रोमीन का प्रतीक क्या होता है, बी आर. उसके बाद है कैल्शियम, कैल्शियम का प्रतीक क्या होता है, सी ए। उसके बाद है कार्बन, कार्बन का प्रतीक क्या होता है, सी। उसके बाद है कॉपर, कॉपर का प्रतीक क्या होता है, सी यू. उसके बाद है फ्लोरीन, फ्लोरीन का प्रतीक क्या होता है, एफ। उसके बाद है स्वर्ण या गोल्ड, उसका प्रतीक क्या होता है, ए यू. उसके बाद है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का प्रतीक क्या होता है, एच। उसके बाद है आयोडीन, आयोडीन का प्रतीक क्या होता है, आई। उसके बाद है आयरन, आयरन का प्रतीक क्या होता है, एफ ई। जैसा कि इससे पहले वाली वीडियो में मैंने बताया था कि जो आयरन है उसे एफ ई लिखते हैं, इसका मतलब आयरन का लैटिन नाम फेरम होता है, उस फेरम से ही एफ ई को लिया गया है। उसके बाद है हमारा सीसा, जिसे लेड भी कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, लेड भी कहते हैं, उसका प्रतीक क्या होता है, पी बी। उसके बाद है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का प्रतीक क्या होता है, एन। उसके बाद है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का प्रतीक क्या होता है, ओ। उसके बाद है पोटेशियम, पोटेशियम का प्रतीक क्या होता है, के। उसके बाद है सिलिकॉन, सिलिकॉन का प्रतीक क्या होता है, एस आई. उसके बाद है चांदी, चांदी यानी सिल्वर, इसका प्रतीक क्या होता है, ए जी। उसके बाद है सोडियम, सोडियम का प्रतीक क्या होता है, एन ए। उसके बाद है सल्फर, उसका प्रतीक क्या होता है, एस। उसके बाद पढ़ेंगे हम अभी देखिए, उसके बाद है क्लोरीन, क्लोरीन का प्रतीक क्या है, सी एल। उसके बाद कोबाल्ट, कोबाल्ट का प्रतीक क्या है, सी ओ। अब इसमें आपको ध्यान रखना है, अगर आपको कहीं पर भी सी बड़ी और ओ छोटी दिखे तो वो तो होता है हमारा कोबाल्ट, क्या होता है, कोबाल्ट। अगर सी और ओ दोनों एक समान दिखे तो वो होती है हमारी कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। क्या होती है, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। उसके बाद है हमारा मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का प्रतीक होता है हमारा एम जी। उसके बाद है नियॉन, नियॉन का प्रतीक होता है हमारा एन ई। उसके बाद है यूरेनियम, जिसका प्रतीक होता है यू. उसके बाद है जिंक, जिसका प्रतीक होता है जेड एन। इन सभी तत्वों के प्रतीकों को आपको याद रखना है, यह आपके सूत्र निर्माण में काम आते हैं। अगला टॉपिक है हमारा परमाणु द्रव्यमान, यानी एक तत्व के परमाणु जितना द्रव्यमान होता है उसे क्या बोलते हैं हम, परमाणु द्रव्यमान, जिसको किस तरह मापा जाता है, ए एम यू में। किसमें मापा जाता है, ए एम यू में। ए एम यू का पूरा नाम होता है एटॉमिक मास यूनिट। क्या होता है, एटॉमिक मास यूनिट।
अगर ये पुरान पहले क्या करते थे, ए एम में मापते थे, लेकिन आजकल आई यू पी ए सी के अनुसार जो नवीनतम पद्धति है उस उसमें द्रव्यमान को यू से लिखते हैं, जिसमें यू का मतलब होता है यूनिफाइड मास। अगर हिंदी में बात करें तो इसका मतलब होता है एकीकृत द्रव्यमान। क्या होता है? एकीकृत द्रव्यमान। उसके बाद है हमारी परमाणु द्रव्यमान की परिभाषा, यानी कार्बन बारह समस्थानिक के एक परमाणु द्रव्यमान के एक बटे बारहवें भाग को मानक परमाणु द्रव्यमान के रूप में लेते हैं। किसमें लेते हैं? मानक परमाणु द्रव्यमान के रूप में लेते हैं। इस इस परिभाषा को आप इस प्रकार समझ सकते हैं कि मान लीजिए हमारे पास कोई वृत्त है, अगर हम इसके बारह टुकड़े कर दें, कितने टुकड़े कर दें? बारह टुकड़े कर दें, तो इसका एक टुकड़ा है, यानी बारह टुकड़े करने के बाद जो एक टुकड़ा निकल के आ रहा है उस एक टुकड़े को हम किसके रूप में यूज कर सकते हैं? एक, एक मानक के रूप में यूज कर सकते हैं। उस इकाई को क्या बोला जाता है? परमाणु द्रव्यमान। उस इकाई को क्या बोला जाता है? परमाणु द्रव्यमान। उसके बाद है परमाणु या तत्वों को लिखना, यानी किसी भी परमाणु या तत्व को किस प्रकार लिखते हैं तो उसको लिखने का तरीका होता है जेड नीचे, उसके बाद एक्स, उससे ऊपर ए। अब ये जेड क्या होता है हमारा? जेड होता है परमाणु क्रमांक। जिस प्रकार आपका रजिस्टर में अटेंडेंस नंबर होता है, उसी प्रकार परमाणु का आवर्त सारणी के अंदर परमाणु क्रमांक यानी एक तरीके से अटेंडेंस नंबर माना जाता है। उसके बाद है एक्स। एक्स क्या है? किसी तत्व या परमाणु का प्रतीक। और ए यानी द्रव्यमान, किसी परमाणु के अंदर कितना द्रव्यमान है। यह होता है हमारा किसी तत्व या परमाणु को लिखने का तरीका। उसके बाद है अणु। अब इससे पहले हमने पढ़ा था परमाणु, परमाणु अब पढ़ेंगे हम अणु। अणु क्या है? अणु ऐसे दो या दो से अधिक परमाणुओं का समूह होता है जो आपस में रासायनिक बंधों द्वारा जुड़े होते हैं। अणु क्या होता है? ऐसे दो या दो से अधिक परमाणुओं का समूह जो आपस में किसके द्वारा जुड़े होते हैं? रासायनिक बंधों द्वारा। इसकी दूसरी परिभाषा है कि एक ही तत्व के परमाणु या, या अथवा भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु आपस में संयोग करके अणु बनाते हैं। जैसे कि हम एग्जाम्पल के तौर पे बात कर सकते हैं हमारा हाइड्रोजन। अब एक हाइड्रोजन ये, एक हाइड्रोजन ये, दोनों मिलके कैसा अणु बनाएंगे? एच टू। कैसा अणु बना रहे हैं? एच टू। तो यानी एक तत्व हो या एक से अधिक तत्व हो, अलग अलग प्रकार के, वो आपस में मिलकर किसका निर्माण करते हैं? एच अणु का। जिस प्रकार आप देख सकते हैं एच टू ओ। अगर एच टू ओ अगर हम बात करें तो एच टू ओ में कितने परमाणु, नंबर ऑफ परमाणु की बात करें तब तो तीन परमाणु हैं। अगर मुख्य रूप से बात करें कौन कौन से तत्व हैं तो दो तत्व हमारे पास हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इसी प्रकार देख सकते हैं आप पी फोर, पी फोर क्या फास्फोरस का अणु है, ये चार फास्फोरस मिलके क्या बना रहे हैं? पी फोर। उसके बाद है आपका एस एट, जो क्या है? सल्फर का अणु है। किसका अणु है? सल्फर का अणु।
उसके बाद है अक्रिय गैसें। आपको इतनी ही अक्रिय गैसें याद रखनी है। कौन कौन सी होती हैं अक्रिय गैसें? नियॉन, आर्गन, नियॉन और आर्गन, ये एक तत्व वाले अणु होते हैं। क्या होते हैं? अक्रिय गैसें एक तत्व वाले अणु होते हैं। उसके बाद है दो तत्वों वाले अणु, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर हम बात करें तो ऑक्सीजन है, उसके बाद है नाइट्रोजन है, एच टू है, एफ टू है, सी एल टू है। इनको कैसे लिखना है? O two, N two, H two, उसके बाद है एफ टू, उसके बाद है सी एल टू। ये वाला नहीं लिखना है आपको, जो मैंने रेड पेन से लिखा हुआ है यहाँ पर वो लिखना है आपको कि दो तत्वों वाले अणु कौन कौन से होते हैं। ओ टू है, एन टू है, एच टू है, एफ टू है, सी एल टू है। उसके बाद हमारे कुछ तत्वों की परमाणुकता, यानी कोई तत्व कितने परमाणुकता यानी कि, कितने अणु का होता है। जैसे कि हम बात करें आर्गन, आर्गन कैसा कौन सा पर कितनी परमाणुकता है? एक परमाणुकता, मतलब आर्गन को कैसे लिख सकते हैं हम? इसी तरह लिखेंगे बस। उस प्रकार बात करते हैं आगे हीलियम है, हीलियम को एच ई इस प्रकार से लिखते हैं। ऑक्सीजन है यानी द्विपरमाणुकता, मतलब कितने परमाणु होंगे इसके अंदर? दो, यानी ओ टू। उसके बाद है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन भी कितना परमाणु का है? दो परमाणु का अणु है, यानी एच टू। उसके बाद है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन भी कैसा है? द्विपरमाणु, मतलब एन टू। क्लोरीन भी कैसा है? जैसे मैंने अभी ऊपर लिखा था द्विपरमाणु यानी सी एल टू। फास्फोरस कैसा है? चतुर्परमाणु, मतलब फास्फोरस को कैसे लिखेंगे? पी फोर। उसके बाद है सल्फर, सल्फर बहुपरमाणु का मतलब चार से ज़्यादा। अब सल्फर को अभी मैंने कैसे लिखा था? एस एट, ये किसका परमाणु है? सल्फर का। उसके बाद है सोडियम, सोडियम कैसा है? एक परमाणु। सोडियम को किससे लिखते हैं? एन ए से। किससे लिखते हैं? एन ए से। उसके बाद है आयरन, आयरन भी क्या है? एक परमाणु, यानी आयरन को किससे लिखा था अभी हमने? एफ ई से। उसके बाद है एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम को कैसे लिखते हैं? ए एल। किससे लिखते हैं? ए एल से। उसके बाद है कॉपर, कॉपर को कैसे लिखते हैं? सी यू से। किससे लिखते हैं? सी यू से। जैसे कि हम बात करें अभी जो एच टू ओ है, एच टू ओ के अंदर क्या है कि एक हाइड्रोजन का वजन कितना होता है? एक ग्राम। दो हाइड्रोजन का वजन कितना होता है? तो एक हाइड्रोजन का वजन कितना? एक ग्राम, तो दो हाइड्रोजन का कितना हो जाएगा? एक इंटू दो यानी दो। अब बात करें हम ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का द्रव्यमान कितना होता है? सोलह ग्राम। कितना होता है? सोलह ग्राम। अगर अभी अगर सभी तत्वों के द्रव्यमान आपको याद नहीं है तो आप मेरे यूट्यूब की प्लेलिस्ट क्लास इलेवेंथ केमिस्ट्री में जाकर चेक कर सकते हैं। मैंने वहाँ पर वीडियो डाल रखा है कि किस तत्व का कितना परमाणु क्रमांक और कितना द्रव्यमान होता है, आप वहाँ से याद कर सकते हो, नोट कर सकते हो। इसी प्रकार अगर हम बात करें अमोनिया एन एच थ्री, क्या अमोनिया। अब नाइट्रोजन का वजन कितना होता है? चौदह ग्राम। और जो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन का कितना होता है? तीन ग्राम। सॉरी, एक हाइड्रोजन का कितना होता है? एक ग्राम, तो तीन का कितना होगा? तीन ग्राम। तो इस प्रकार अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का अनुपात कितना होगा? चौदह अनुपात तीन।
इसी प्रकार आप देख सकते हैं कैल्शियम, कैल्शियम का द्रव्यमान होता है चालीस ग्राम और ऑक्सीजन का कितना होता है सोलह ग्राम। तो इस प्रकार अगर इनको अनुपात में लिख के अगर मान लीजिए इन हम दोनों संख्याओं को सोलह और चालीस को किससे डिवाइड करते हैं, आठ से, तो चालीस कितने बार जाएगा, चालीस में कितने बार जाएगा भाग, पाँच बार, और आठ में कितने बार जाएगा, दो बार। तो सरलता अनुपात है क्या मिल जाएगा आपको, पाँच अनुपात दो। इसी प्रकार M G S, M G मतलब मैग्नीशियम, एस मतलब सल्फर। मैग्नीशियम का द्रव्यमान कितना होता है, मैग्नीशियम का द्रव्यमान होता है हमारा कितना, चौबीस ग्राम, और सल्फर का कितना होता है, बत्तीस ग्राम। अब इन दोनों संख्याओं को हम आठ से भाग दे दें तो इनका अनुपात आठ तीन चौबीस यानी और आठ चौक बत्तीस, तीन अनुपात चार। उसी प्रकार एन ए सी एल जिसको हम क्या बोलते हैं, साधारण नमक, एन ए सी एल को क्या बोलते हैं हम, साधारण नमक, इसका अनुपात होता है तेईस अनुपात पैंतीस पॉइंट पाँच। उसके बाद अगला टॉपिक आता है हमारा संयोजकता, यानी संयोजकता किसे कहते हैं, किसी तत्व के संयोजन शक्ति, किसी तत्व के संयोजन शक्ति अथवा क्षमता उस तत्व की संयोजकता कहलाती है। यानी किसी भी तत्व द्वारा संयोजन करने की जो क्षमता होती है उसकी क्या कहलाई जाती है, संयोजकता। इससे अब आपको अथवा वाली परिभाषा को याद रखना है, कौन सी, किसी तत्व की बंध बनाने की क्षमता उस तत्व की क्या कहलाती है, उस तत्व की क्या कहलाती है, संयोजकता कहलाती है। यानी कोई तत्व है, जैसे कि मान लीजिए हम बात करें कार्बन, कार्बन के अंदर जो सी एच फोर, तो जो कार्बन है वो चार हाइड्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो कार्बन की बंध बनाने की क्षमता कितनी है, चार। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं जो कार्बन है उसकी संयोजकता कितनी होती है, चार। अगला टॉपिक है हमारा सूत्र लिखना। अब सूत्र किस प्रकार लिखेंगे, सूत्र लिखने के लिए आपको ये वाली साड़ी सबसे पहले याद होनी चाहिए। जैसे कि अगर मान लीजिए आपको बोल दिया गया सूत्र लिखने के लिए कि सोडियम क्लोराइड, उसका सूत्र लिखिए, तो सोडियम क्लोराइड का सूत्र लिखने के लिए आपको याद होना चाहिए ये सोडियम है उसको सूत्र लिखते समय हम कैसे लिखेंगे। जैसे सोडियम है उसको लिखते हैं हम एन ए प्लस, उसके बाद है पोटेशियम उसको लिखते हैं के प्लस, यानी किस पर कितना आवेश होता है ये आपको याद होना चाहिए, तभी आप सूत्र निर्माण कर सकते हो। जैसे सिल्वर है, सिल्वर को लिखते हैं हम A G plus, copper first, copper first का मतलब सी यू प्लस वन, क्या है, सी यू प्लस वन. उसके बाद है मैग्नीशियम, मैग्नीशियम पर कितना आवेश होता है, एम जी प्लस टू। उसके बाद है कैल्शियम, कैल्शियम पर कितना आवेश होता है, सी ए प्लस टू। उसके बाद है जिंक, जिंक पर कितना आवेश होता है, जेड एन प्लस टू। ये आपको याद होने चाहिए तभी आप सूत्र निर्माण कर सकते हो, अन्यथा आप सूत्र निर्माण नहीं कर पाओगे, यह सारणी आपको याद नहीं हुई तो। इसी प्रकार आप देख सकते हैं हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का प्रतीक, हाइड्रोजन को कैसे लिखते हैं, जब सूत्र लिखते हैं तब H G H plus one, क्या लिखते हैं, एच प्लस वन, और हाइड्रोजन को एच माइनस वन भी लिख सकते हैं। अगर आप हाइड्रोजन को एच माइनस वन लिखोगे तब बोलते हैं हाइड्राइड, और एच प्लस लिखोगे तब बोलते हैं हाइड्रोजन।
उसके बाद है क्लोरीन, अगर सी एल माइनस है उसने बोल दिया क्लोराइड, तो आपको क्या लिखना है? सी एल माइनस। अगर ब्रोमाइड बोल दिया आपको सूत्र में तो क्या लिखना है आपको? बी आर माइनस. आयोडाइड क्या लिखना है? आई माइनस। ऑक्साइड मतलब ओ माइनस टू, किसको बोलते हैं हम? ऑक्साइड ओ माइनस टू को। उसके बाद है हमारा सल्फाइड, सल्फाइड किसको बोलते हैं? एस माइनस टू को। उसका बाद है हमारा अमोनियम, अमोनियम को क्या बोलते हैं? एन एच फोर प्लस, क्या बोलते हैं अमोनियम को? एन एच फोर प्लस। उसके बाद है हमारा नाइट्रेट, नाइट्रेट कैसे लिखते हैं? एन ओ थ्री माइनस, कैसे लिखते हैं नाइट्रेट को? एन ओ थ्री माइनस। ये रहे आपको, ये क्या है? N H four plus ammonium, O H minus hydroxide, N H four plus क्या है आपका? अमोनियम, ओ एच माइनस क्या है? हाइड्रोक्साइड। और एन ओ थ्री मतलब नाइट्रेट, हाइड्रोजन कार्बोनेट, या इसको H C O three minus one को हम बोलते हैं बाई कार्बोनेट या फिर हाइड्रोजन कार्बोनेट। उसके बाद है सी ओ थ्री माइनस टू, इसको बोलते हैं कार्बोनेट, इसको क्या बोलते हैं? सी ओ थ्री माइनस टू को कार्बोनेट। उसके बाद है S O three minus sulphite, S O three minus two sulphite, और S O four minus two को क्या बोलते हैं? सल्फेट। सूत्र निर्माण करने से पहले यह सारणी आपको याद होनी चाहिए, तभी आप सूत्र निर्माण कर सकते हो, वरना आप सूत्र निर्माण नहीं कर पाओगे। जैसे आयरन है, आयरन का क्या होता है? F E two plus, copper two plus का मतलब सी यू प्लस टू। उसके बाद है आपका एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम को लिखते हैं ए एल प्लस थ्री। उसके बाद है आयरन प्लस थ्री। अब देखो ये आपका आयरन प्लस टू, इसको बोलते हैं हम फेरस। आयरन प्लस टू को क्या बोलते हैं हम? फेरस। और ये आपका एफ ई थ्री प्लस है, इसको बोलते हैं हम फेरिक। यदि आपको सूत्र निर्माण करते समय सिंपल बोल दिया जाए कि आयरन है, तब आपको यूज करना है आयरन एफ ई टू प्लस। अगर आपको फेरिक बोल दिया जाए तब आपको यूज करना है सूत्र निर्माण करते समय एफ ई थ्री प्लस। ये आपका फॉस्फेट। अब देखो सूत्र निर्माण कैसे होगा, जैसे कि आपको बोल दिया हाइड्रोजन क्लोराइड, क्या बोल दिया? Hydrogen chloride. अभी हमने देखा था ऊपर सारणी में देखा तो हाइड्रोजन उसको कैसे लिखते हैं? एच प्लस, और क्लोराइड है उसको कैसे लिखते हैं? और उस समय आपको दोनों तत्वों पर, उस समय आपको दोनों तत्वों पर समान आवेश यानी संख्या में समान परंतु विपरीत दिखाई दे। जैसे कि आप देख सकते हैं इन दोनों पर जो आवेश दिखाई दे रहा है, हाइड्रोजन पर बात करें तो हमें प्लस में दिखाई दे रहा है, जबकि क्लोरीन पर कितने में दिखाई दे रहा है? माइनस में। अगर दोनों सूत्र निर्माण करते समय दोनों पर आवेश विपरीत हो और संख्या में समान हो, जैसे कि इनको प्लस को प्लस वन भी लिख सकते हैं और माइनस को माइनस वन भी लिख सकते हैं। अगर दोनों पर आपको आवेश समान दिखाई दे रहा है तो आपको क्या करना है? कुछ नहीं करना है, ये आपस में क्या हो जाएंगे? कैंसिल। और जो आपके पास तत्व हैं उनको ऐसे के ऐसे ही उतार देना है। आप इसमें देख सकते हैं एच प्लस है और सी एल माइनस वन है, तो आप देख सकते हैं दोनों का वज्र गुणा करेंगे या फिर कैंसिल कर दो, आंसर निकल के आएगा आपका एच सी एल ई, जिसको आप सामान्यतः हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बोलते हैं। क्या बोलते हैं आप उसको सामान्यतः? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। इसी प्रकार अगला सूत्र हमारा हाइड्रोजन सल्फाइड। क्या है? Hydrogen sulphide. अब हाइड्रोजन को अभी लिखा था हमने एच प्लस, सल्फाइड का मतलब एस माइनस टू। अब आपको यहाँ बात याद रखनी है कि जो तत्व आपको दिए हुए हैं उनकी जो संयोजकता दी हुई है, जैसे कि हम बात कर रहे हैं इसमें जो हाइड्रोजन की संयोजकता है वो प्लस वन है, कितनी है? प्लस वन। और जो सल्फाइड की संयोजकता है वो कितनी है? Minus one. आपको चिन्हों से कोई मतलब नहीं रखना है, जो संयोजकता दी हुई है चिन्हों को भूलते हुए जो संयोजकता आपको दी हुई है, जैसे हाइड्रोजन की प्लस वन है तो आपको हाइड्रोजन की प्लस प्लस को छोड़ के एक है ना उसको हाइड्रोजन के नीचे लिखना है। इसी प्रकार जैसे सल्फाइड में माइनस दो माइनस को छोड़ के माइनस को छोड़ के आपको दो दिया है, वो संयोजकता किसके नीचे लिखनी है? सल्फाइड की संयोजकता सल्फाइड के नीचे। एक प्रकार से आप ऐसे मान सकते हैं जिस तत्व की जितनी संयोजकता दी हुई है उस तत्व की संयोजकता को उसके नीचे ही लिखना है बिना चिन्ह के। फिर आपको क्या करना है? वज्र गुणा करना है। क्या करना है? वज्र गुणा करना है। अब वज्र गुणा करेंगे, वज्र गुणा करने पर आप देख सकते हैं कि अगर एच का गुणा हम दो से करें, प्लस और माइनस से आपको कोई मतलब नहीं रखना है, बस दिखाने के लिए लिखना है और उससे कोई मतलब नहीं रखना है। अब एच का गुणा हम दो से करेंगे, अब इसमें आपको ध्यान रखना है जो प्लस वाला है उसको पहले लिखना है, प्लस वाले को क्या करना है? पहले लिखना है, और जो माइनस वाला है उसको बाद में। जो प्लस वाला है उसको पहले लिखना है और माइनस वाले को बाद में। तो आप एच का गुणा दो से करेंगे तो एच टू हो जाएगा और एस का गुणा एक से करेंगे तो क्या हो जाएगा? एस। इस प्रकार आप देख सकते हैं जो आपको हाइड्रोजन सल्फाइड का फॉर्मूला मिलेगा वो क्या मिलेगा? एच टू एस। इसी प्रकार आगे देख सकते हैं आप कार्बन टेट्राक्लोराइड, क्या है? Carbon tetrachloride. कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? प्लस चार। कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? प्लस चार। और क्लोराइड की कितनी होती है? माइनस वन। कितनी होती है? माइनस वन। तो आप दोनों की संयोजकता को नीचे लिखोगे। अब मैंने अभी जैसा कि अभी आपको बताया था कि जो प्लस वाला है, अब देख सकते हैं आप कार्बन की संयोजकता होती है प्लस चार, तो कार्बन की संयोजकता कितनी? प्लस चार। तो प्लस वाले को पहले यानी कार्बन का गुणा एक से करोगे तो सी बनेगा और सी एल का गुणा चार से करोगे तो क्या बनेगा? सी एल फोर। अब आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते कि सी फोर सी एल, इस प्रकार इस सूत्र को नहीं लिख सकते, ये गलत माना माना जाता है। तो हम किस प्रकार लिखेंगे इसको? जो सी एल इंटू चार है उसको इस प्रकार लिखेंगे, यानी सी एल फोर नीचे की तरफ। इस प्रकार कार्बन टेट्राक्लोराइड का फॉर्मूला क्या मिलेगा हमें? सी सी एल फोर। उसके बाद है आपका मैग्नीशियम क्लोराइड। अब देखो मैग्नीशियम क्लोराइड का सूत्र कैसे बनाएंगे, जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको ऊपर साइड में कि जो मैग्नीशियम है उसको दो के नीचे लिखने के बाद इसी प्रकार आप देख सकते हैं जो क्लोराइड है उसमें सी एल माइनस वन है तो एक को नीचे लिखना है। अब मैंने बताया था आपको कि क्या करना है, वज्र गुणा। और वज्र गुणा करते समय जो प्लस वाला है उसको पहले लिखना है। तो आप देख सकते हैं किस पर प्लस है, मैग्नीशियम पर। किस पर प्लस है, मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम का गुणा एक से करेंगे तो क्या आएगा, एम जी, और सी एल का गुणा दो से करेंगे तो क्या आएगा, सी एल टू। तो इस प्रकार मैग्नीशियम क्लोराइड का सूत्र क्या मिलेगा आपको, M G C L two. ध्यान रखना है आपको जो प्लस और माइनस है उससे कोई मतलब नहीं है, ओनली उनके तत्वों के प्रतीकों को लिखना है। उसके बाद है हमारा अगला फॉर्मूला क्या है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। एल्यूमिनियम ऑक्साइड। अब आप जानते हैं कि एल्यूमिनियम को कैसे लिखते हैं, ए एल प्लस थ्री, और ऑक्साइड है उसको कैसे लिखते हैं, ओ माइनस टू। तो यहाँ पर लिखा हुआ है A L plus three O minus two. अब मैंने बोला था आपको कि जिस तत्व की जितनी संयोजकता दी हुई है उसे बिना चिन्ह के उसी तत्व के नीचे लिखना है। जैसे ए एल प्लस थ्री है तो तीन नीचे लिख दिए ए एल के, O N O minus two है तो ओ को ओ माइनस टू के नीचे क्या लिख दिया, दो, यानी टू लिख दिया। अब क्या है आपको क्या करना है, वज्र गुणा। जैसे कि आप वज्र गुणा करेंगे ए एल का दो से तो क्या बनेगा, ए एल टू, और ऑक्सीजन का गुणा करेंगे तीन से तो अब क्या बनेगा, ओ थ्री। यानी इस प्रकार एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या बन के आएगा हमारे पास, A L two O three. उसी प्रकार कैल्शियम ऑक्साइड, क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड। अभी आपको देखा था अपने साड़ी में कि जो कैल्शियम उसको कैसे लिखते हैं, सी ए प्लस टू, और ऑक्साइड है तो उसे क्या लिखते हैं, ओ माइनस टू। तो यहाँ पर लिखा हुआ है सी ए प्लस टू और ओ माइनस टू। अब जो सी ए प्लस टू में दो है उसको सी ए के नीचे लिखेंगे यानी कैल्शियम के नीचे लिखेंगे, और ओ माइनस टू यानी ऑक्साइड में जो माइनस दो है माइनस को हटा के क्या लिखेंगे नीचे दो। अब दोनों का आपस में क्या करना है, वज्र गुणा। तो सी ए का गुणा दो से करें तो क्या बनेगा, सी ए टू, और ऑक्सीजन का गुणा कैसे करेंगे दो से तो क्या बनेगा, ओ टू। तो इस प्रकार इसको आप इस ऐसे ना लिख के इसमें से दो कॉमन लेके यानी दो का भाग दे के दोनों में इसको लिखेंगे आप इस प्रकार से सी ए ओ, यानी जो आपको फॉर्मूला मिलेगा कैल्शियम ऑक्साइड का क्या मिलेगा, सी ए ओ। उसके बाद है हमारा सोडियम नाइट्रेट। अब सोडियम नाइट्रेट, सोडियम को किस प्रकार लिखते हैं, एन ए प्लस वन, और नाइट्रेट को किस प्रकार लिखते हैं, एन ओ माइनस थ्री। तो मैंने आपको बताया था यदि सूत्र निर्माण करते समय दोनों तत्वों के पर विपरीत आवेश है और संख्या में समान है तो आप उन्हें कैंसिल कर सकते हैं। जैसे प्लस और माइनस कैंसिल, तो बचेगा क्या आपका, N A N O three, N A N O three. जो तत्वों के प्रतीक बचे हैं उनको ऐसे के ऐसे ही उतार देना है, जो बचे बनेगा वो आपको फॉर्मूला मिल जाएगा आपको। सोडियम नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या होगा, एन ए एन ओ थ्री। उसके बाद है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब आप देख सकते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम का प्रतीक यानी कैसे लिखते हैं सूत्र निर्माण करते हैं, सी ए प्लस टू, हाइड्रोक्साइड को कैसे लिखते हैं, O minus O H minus one, कैसे लिखते हैं, ओ एच माइनस वन। अब कैल्शियम के नीचे आपको क्या लिखना है, दो, ओ एच माइनस वन के नीचे क्या लिखना है, वन। दोनों का क्या करना है आपस में वज्र गुणा।
तो इस प्रकार सी ए सी ए का एक से गुणा करेंगे तो सी ए और ओ एच का दो से गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। ये आपको कोष्टक के अंदर दिखाई दे रहा है, इसको बोलते हैं होल ट्वाइस। ट्वाइस का मतलब दो, ट्वाइस का मतलब क्या है यहाँ पर? दो। अब इस, आप इसको इस तरह भी लिख सकते थे कि C A O two S two, लेकिन हमने क्या किया, क्या किया कि जो ओ टू और एस टू है उसमें से हमने दो क्या ले लिया कॉमन, तो इसको इस प्रकार लिख दिया सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। क्या बोलते हैं इसको? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। अगला फॉर्मूला हमारा सोडियम कार्बोनेट। क्या है? Sodium carbonate. अब सोडियम को कैसे लिखते हैं? N A plus one. Carbonate को कैसे लिखते हैं? सी ओ थ्री माइनस टू। तो आपको क्या करना है, वही प्रक्रिया जो पहले चली आ रही है कि जिसकी संयोजकता जितनी दी है बिना चिन्ह के नीचे लिखो, वज्र गुणा करो, प्लस वाले को पहले लिखो। तो एन ए का गुणा दो से करेंगे तो N A two, C O three का गुणा एक से करेंगे तो क्या बनेगा? सी ओ थ्री। इस प्रकार सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या मिलेगा हमें? N A two C O three. उसके बाद है हमारा अमोनियम सल्फेट का सूत्र। अमोनियम, अमोनियम को कैसे लिखते हैं? N H four plus one, और सल्फेट को कैसे लिखते हैं? S O four minus two. तो इस प्रकार आप दोनों की संयोजकता को नीचे लिख के वज्र गुणा करेंगे तो जो दो का गुणा है वो एन एच फोर के अंदर होल ट्वाइस के रूप में होगा। ट्वाइस का मतलब दो, होल का मतलब कोष्टक है, होल का मतलब, होल का मतलब क्या है? कोष्टक लगाना है। तो आप देख सकते हैं अमोनियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या मिलेगा आपको? एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर। क्या मिलेगा? एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर। इस प्रकार हमारा लास्ट टॉपिक आता है इस चैप्टर का मोल। मोल क्या होता है? और ऐसे मान लो कि मोल का फॉर्मूला क्या है, मोल का फॉर्मूला लिखते किससे हैं? मोल को एन से, यानी मोल है उसको लिखते किससे हैं? एन से। अब मोल, मोल का फॉर्मूला क्या होता है? भार बटे अणुभार, भार बटे अणुभार। अब भार क्या, जो आपको दिया गया है किसी तत्व का ग्राम में जितना भार दिया जाता है वो अणुभार क्या, जो अभी मैंने बताया था परमाणु द्रव्यमान है, उसी को क्या बोलते हैं आप? अणुभार। क्या बोलते हैं? अणुभार। जो आपका परमाणु का द्रव्यमान होता है, जैसे कार्बन का होता है हमारा बारह, नाइट्रोजन का होता है हमारा चौदह, हाइड्रोजन का होता है एक, ये कितने के? एक एक परमाणु के। तो इस प्रकार जो परमाणु का द्रव्यमान होता है, परमाणु द्रव्यमान, उसी को क्या बोलते हैं हम? अणुभार। क्या बोलते हैं उसी को? अणुभार। जैसे कि हम बात करें एग्जाम्पल के तौर पर क्या कि मान लो हमारे पास एच टू है, हमें उसके अंदर मोल ज्ञात करने हैं, तो सबसे पहले हमें एच टू ओ का क्या ज्ञात करना है? भार। अब परमाणु द्रव्यमान या अणुभार ज्ञात करना है कितना, अब एक हाइड्रोजन का कितना होता है हमारे एक ग्राम, तो दो हाइड्रोजन का कितना? दो।
अब एक ऑक्सीजन का कितना होता है हमारा सोलह, तो टोटल एच टू ओ का अणुभार कितना हो गया अठारह ग्राम। अब मान लीजिए कि आपका भार जो अणुभार है वो कितना हो गया अठारह ग्राम, और जो आपको भार दिया गया है वो भी मान लीजिए आपको दिया गया है अठारह ग्राम। तो उस प्रकार हम फॉर्मूला लगाएंगे कि भार बटे अणुभार, भार कितना दिया है अठारह ग्राम, अणुभार कितना आया है। ध्यान रखिए कि जो भार है आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा, लेकिन अणुभार है वो आपको ज्ञात करना पड़ेगा, और ज्ञात करने के लिए आपको सभी तत्वों के परमाणु भार याद होने चाहिए, या परमाणु द्र-, या परमाणु भार बोलो या परमाणु द्रव्यमान बोलो, याद होने चाहिए, तभी आप किसी भी तत्व के मोल निकाल सकते हैं। इस प्रकार हमारा आएगा एन बराबर अठारह बट्टे अठारह, यानी एक अठारह का भाग अठारह में देंगे तो कितना आएगा एक, यानी जो पानी के मोल हैं अठारह ग्राम में कितने होंगे एक मोल। और जो मोल है उसका मात्रक क्या होता है हमारा, देखो ये अंतर है दोनों में, जो मोल है उसको तो ज-, अगर बात करें हम लिखेंगे कैसे एम ओ एल ई, लेकिन मात्रक क्या है एम ओ एल, दोनों में अंतर है। यह मात्रक है और ये इसकी इंग्लिश है, क्या है ये इसकी इंग्लिश है और ये इसका मात्रक है, दोनों में अंतर है। यहाँ पर हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.